Hey guys कैसे हो आज के वीडियो में राजस्तान जेके के 30 very very important questions लेके हैं और यह सारे questions पहले के exam में पूछेगे अगर आप लोग राजस्तान के किसी भी competition exam की त्यारी कर रहे हैं ये वीडियो बहुत important रहेगा अगर आप लोग पूरा वीडियो देखते हैं तो दो से तीन नमबर आपके अराम से पक्के हो जाएंगे क्यूंकि इसी पेपर में से आने वाली भर्तियों में क्योशन रिपीट हो सकती है देखे कनिश्ट विग्यानिक सहाइक कर रासाइन भर्ती प्रिक्षा दोजार उन्नीस जिसका एक्जाम 14 सितंबर 2019 कोबा और इसी भर्ती के अंदर ये 30 राजस्तान जीके के परसन पूछे के इन सभी के हम बात करेंगे आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना रासाइन जीके के जितनी भी प्रिवेश येर की क्यूशन पेपर है उन सभी वेडियो बनाएंगे और आपकी त्यारी बहुत अच्छी करवा दी जाएगी तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और आप लोग भी परते क्यूशन का एंसर कॉमेट में बताने की कोसिस कीजिएगा पहले क्यूशन आप सभी के सामने है राजसान में कौन सा स्थान ब्ल्यू पोटरी के लिए जाना जाता है तो ईजी क्यूशन है जेपूर आप्सन भी सेकंड के हम बात करेंगे निवन में से कौन सा यूगम गलत है इन में से कौन सा यूगम जो है गलत सुमेलित है देखिए यहाँ पे देवता का नाम दियागे और उनका जो स्थान है जहाँ पे इनकी पूजा की जाती है जैसे रामदेवरा, मलेना जी, खर्णाल, पाबू जी कोलू और गोगा जी दद्रेवा तो जहिर सी बात है कि मलेनाजी का खर्णाल नहीं होगा यहाँ पे तेजा जी तो यहाँ पे सी हमारा उत्तर हो जाएगा जो की गलत है थार्ड की हम बात करेंगे जुनागड किले का निर्मान किशने करवाया था जुनागड किले का निर्मान किराया था राइस सिंग ने ओप्सने इसका सही उत्तर होगा फोर की हम बात करेंगे बीका निर के कौन से सासक को उसकी वीरता से परभावी तोकर औरंगजेव ने माही मरातिव की उपादी दी माही मरातिव की उपादी और मुझेव के दोवारा बिकाने के किस सासक हो दी गई फोर का राइट अंसर हो जाएगा ओप्सन डी राव अनुप सिंग को फाइब के हम बात करेंगे डूंगरपुर राजे में गुहिल राजवन्स का संस्थापक कोन था तो यह सीकर के अंदर है ओप्सन डी सेवन की हम बात करेंगे उद्धेपुर राजे में डाकन पर्था का पर्तिवंद कब लगाया गया डाकन पर्था पे पूरी तरह से रोक कब लगाई गई थी यह परसन कई बार एक्जाम में पूछा गया 1853 में ऑप्सन बी एट की हम बात करेंगे देसी रियास्त को 25 मारच 1948 को गटित स्यूंक तर राजस्तान का हिस्सा नहीं थी इन में से आपको बताना है चारों में से कौन जो की 25 मारच 1948 को जो एकिकरन वाता स्यूंक तर राजस्तान का हिस्सा नहीं था बहुत अच्छा क्यूशन है और इसका जो उद्देपूर हो जाएगा यह नहीं है बाकी सारे थी नाइन के हम बात करेंगे किसने राज पताना की देशी रियास्तों के साथ तो जो भी संदिया होई थी उनमें जो चाल्स मेक्टॉप अंग्रेज इडिकारी जिनके दोरा ये बाचित की गी थी ओप्स ने इसका सही उत्र होगा ग्यारा के हम बात करेंगे परमवीर चकर विजेता मेजर सैतान सिंग समंदित थे परमवीर चकर विजेता मेजर सैतान सिंग जो है कौन से जिले से हैं तो ये जोदपुर से ऑप्सने इसका सही उत्र होगा 12 के हम बात करेंगे राजसान की किस एतिहासिक द्रोर को युनियस्को की वर्ड हेरिटेस सूची में सामिल किया गया है तो राइट एंसर रोजे को आपसन सी जंतर मंतर वेदसाला 13 के हम बात करेंगे पच्छेवड़ा संदर्बित है पच्छेवड़ा किस से समंदित है 13 आप लोग एंसर दीजेगा परिधान ओप्सन ए 14 के हम बात करेंगे गराशिया जंजाती चे समंदित लोक नरते सेली कौन सी है ग्रास या जंजाती समदी ये परसल बहुत वर पुछा गया वालर पंदरा के हम बात करें निमल लिखित बोलियों में से कौन सी डूंडाडी की उपबोली नहीं है डूंडाडी की उपबोली नहीं है इंच्यारों में से अहीर वाटी को छोड़ दिया जाए जो की हमारा उतर रहेगा बाकि सारी डूंडाडी की उपबोली है आप्सने 16 के हम बात करेंगे रादसान की किस नदी को स्थाने बासा में 1 की आसा 1 की आसा यानि बनास आप्सन B 17 के बात करेंगे राजसान के जिलों में से कौन सा अती आर्दर जलवायू का परदेस भाग है अती आर्दर जलवायू जहां की जलवायू बहुत ही ज़्यादा आर्दर है सही उत्तर हो जाएगा उप्सन C 12 इन चारों में से आपको उत्तर देना था 18 के हम बात करेंगे राजसान के निमन में से किस जिले से होके करक रेखा गुजरती है करक रेखा डूंगरपुर बांसवडा उत्तर यहां पर बांसवडा होगा ऑप्सन भी क्योंकि जो है बांसवडा के अंदर से जाती है ऑप्सन भी हमारा उत्तर रहेगा 19 की हम बात करेंगे निमन में से जीलों में से राजसान की कौन सी जील राष्टिय जील सरंक्षन कारीकरम के अंतरगत नहीं आती राष्टिय जील सरंक्षन कारीकरम के अंतरगत इन चारों में से कौन सी जील नहीं आती तो बोपाल सागर को छोड़ दिया जाए B की हम बात करेंगे जो की B कानेर के अंदर बी 21 के हम बात करेंगे J F M का पूरा नाम 6 Doukt 1 प्रवंदन ऑपसन 22 के हम बात करें से कौन सी भेड की नशल छक्री के नाम से जानी जाती है चक्री के नाम से कौन सी भेड की नसल जानी जाती है मगरा ओप्सने इसका राइट अंस रोगा तेज के हम बात करें राजसान में गोलिये हुए हनोतिये में भंडार है तामबे के है चांदी के है टंक्ष्टन के है मैगनिश के तो वहाँ पे तामबे के भंडार है कहाँ पे गोलिये और हनोतिये ओप्सने इसका सही उत्रोगा टवन्टी फॉर राजसान में अधिक्तम परशासनिक वन श्यतर निमिन लिखित श्रेणियों में किस से समधीत है सरंक्सीत है या आरक्सीत है क्योंकि सबसे ज़्यादा इसी के तो बिलकुल बिलकुल सरंक्सीत सबसे ज़्यादा वन है उसके बद आरक्सीत है फिर एवरगी करते है 25 के हम बात करेंगे कौन सा युगम सुमेलित है सही सुमेलित आपको बताना है कौन सा युगम शेतर दिया गया है सामने जिला दिया गया है तो ये कौन से जिले से समंदित है देखें वागड जो की बांजवड़ा से समंदित है बाकी को छोड़ दिया जाए तो भाकर भी गलत है, गिर्वा भी गलत है, बांगर भी गलत है, तो option B हमारा उत्तर रहेगा, 26 के हैं बात करें हैं, निमने में से कौन सी फसल सफेद सोना के नाम सी जानी जाती है, सफेद सोना आप लोग समझ के होगे कपास जो की सफेद है, 27 र राइट एंसर हो जाएगा, B कानेर, option D, 28 के हम बात करेंगे, अड़ वादा भांध राजसान में किस जिले में, अड़ वादा भांध, 28 भील वडा के अंदरे, option D हमारा उत्तर रहेगा, 29 के हम बात करेंगे, निमने में से किसे मरू गंगा कहा जाता है, किसे मरू गंगा कहा परिकरम, तो इसका राइट एंसर हो जाएगा, इंदरा गांधी, नहर प्रिलना को मरू गंगा भी का जाता है, और क्यूसर नमर 30 का एंसर आप लोगों को बताना है, जितने भी विद्यार थी हमारा वीडियो देख रहे हैं, आप लोग एंसर जरूर दीजेगा, जो भी सही उतर देगा, कॉमेंट ये, उनका मैं नेक्स्ट वीडियो में नाम भी लूँगा, राजस्तान के नागोर पाली बाड मेरो, जैसल मेरे में मुख्य तरोप से कौन सी मृदा पाई जाती है, बलूई, काली मर्दा, लाल मिर्दा या पेली मर्दा, एंसर आप लोग कॉमेंट